हे एवरीवन, तो आज हम शेयर करने जा रहे हैं एक ऐसे नाश्ते की recipe जिसे आप देखते हैं बना करके रेडी करने वाले हैं। और ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही चटपटा और बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होता है। और ये इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप एक बार बना लेंगे ना तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा ये नाश्ता, और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम पानी लेंगे और दो कच्चा आलू मैंने यहाँ पे लिया है जिसे हम छिलका हटा लिए थे। और जो मीडियम वाला जो ग्रेटर होता है ना उसे हम ग्रेट करेंगे। तो आपको मोटा वाला जो जाल होता है ना उससे आपको ग्रेट नहीं करना है, इसे इसको मतलब मीडियम वाला जो जाल होता है उसे आपको ग्रेट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक आलू को मैं ग्रेट कर दी हूँ और इसमें पानी मैं डाली हूँ ताकि जो आलू है ना वो काले ना पड़े। तो इस तरीके से आपको ग्रेट कर लेना है। तो ये देखिए मैं दोनों आलू को यहाँ पे ग्रेट कर ली हूँ और उसके बाद हम साइड पे रख देते हैं उसको। और यहाँ पे हम ले लिए हैं दो हरी मिर्च यहाँ पे मैंने लिया है और लहसुन लिया ली हूँ और अदरक मैं ली हूँ यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको लेना है। और यहाँ पे खल जो होता है ना, जो हम लोग मतलब मसाले जो कूटते हैं वो इसी में हम डाल करके हम इसको दरदरा सा मतलब कूटेंगे इस तरीके से। तो आपको इस तरीके से हरी मिर्च को तोड़ करके और अच्छे से इसको कूट लेना है और बहुत ही अच्छे से ये कुटा जाता है फ्रेंड्स। और ये देखिए हमें यह इसी तरीके से चाहिए। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लेंगे और पैन में हम डाल दिए थे जीरा और ऑयल डालिए थे कुकिंग ऑयल। ये मतलब सूट नहीं हुआ था बीच में, तो ये मैं डाल करके और जो मैं अदरक और लहसुन कूटी थी ना हरी मिर्च, वो हम डाल देंगे इसमें। और करी पत्ता मैंने यहाँ पे डाला था। तो सभी को हम क्या करेंगे, अच्छे से हम डाल करके एक मिनट के लिए भून लेंगे। और इसमें हम डाल देंगे व्हाइट वाला जो तिल होता है ना वो हम डाल देंगे। अगर आपके पास ब्राउन वाला जो तिल होगा वो आप डाल सकते हैं। तो इसको डालने के बाद हम क्या करेंगे, लो फ्लेम कर देंगे, नहीं तो ये क्या हो जाएगा, बहुत ही जल्दी जल जाता है। और जल जाएगा ना तो इसका टेस्ट मतलब कड़वा आएगा, अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे भुना चुका है। और उसके बाद हम जो आलू को मैं ग्रेट की थी वो अच्छे से मैं धो ली थी दो तीन पानी से, साफ पानी से। और उसके बाद इसमें हम डाल करके अच्छे से हम भूनेंगे। तो यहाँ पे आपको भूनना है फ्रेंड्स दो मिनट के लिए। तो इस तरीके से डाल करके और उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे नमक। तो स्वाद अनुसार आपको नमक डालना है। और उसी के साथ यहाँ पे हम हल्दी डाल देंगे कलर के लिए। और कुछ मसाले हम इसमें ऐड करने वाले हैं। तो बहुत ही सिंपल मसाले मैं ऐड करने वाली हूँ। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैं डाली हूँ लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे डाल मतलब कश्मीरी लाल मिर्च मैं यहाँ पे डाली हूँ कलर आने के लिए, तीखा वाला नहीं होता है। तो इस तरीके से हम डाल देंगे। और फ्रेंड्स मसाले में आपको जो पसंद हो ना वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बहुत ही कम मसाले में मैं बनाई हूँ, बहुत ही चटपटा बनता है फ्रेंड्स। इसको हम क्या करेंगे, ढक देंगे। और ढकने से क्या होता है ना, बहुत ही जल्दी जो आलू है वो बहुत ही जल्दी से ये मतलब वो पक जाता है। तो इस तरीके से पैन में चिपक जाता है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, स्पेचुला से आपको और चलाते रहना है। तो यहाँ पे क्या है ना, ये बहुत ही अच्छे से ये आलू जो है ना पक गया है और थोड़ी देर के लिए मैं और इसे पका लूँगी और थोड़ा हम पानी डाल देंगे ताकि और जल्दी मतलब ये पक जाए। तो आपको थोड़ा सा पानी एक से दो चम्मच आपको डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ये बहुत ही ज़्यादा पक जाएगा। तो ज़्यादा पक जाएगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा नाश्ता मतलब खाने में। तो इस तरीके से आपको डाल करके और रेडी करना है। यहाँ पे क्या हो गया है, मतलब बन के रेडी हो गया है। और उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर दिए हैं और एक बाउल ले लिए हैं यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे हम ले लेंगे डेढ़ कप यहाँ पे पोहा। तो ये मीडियम वाला पोहा है, आपके पास जो पोहा हो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, पानी इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं एक कप के करीब यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ ताकि जो पोहा है ना अच्छे से फूल जाए। तो इस तरीके से हम डाल देंगे पानी को और उसके बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको हम दो तीन मिनट के लिए हम रेस्ट पे छोड़ेंगे। और ये रेस्ट पे छोड़ेंगे ना तो ये बहुत ही जल्दी से ये फूल जाती है पोहा। तो इस तरीके से फूल गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम साफ पानी से धो लेंगे दो तीन पानी से और पानी को निचोड़ लेंगे अच्छे से, इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो आपको स्वाद अनुसार नमक इसमें डालना है। और मैं मसाले में भी मैं नमक डाली हूँ, जो मैं फिलिंग बनाई थी उसमें मैं, मैं नमक इस डाल करके और इसमें आपको कम नमक डालना है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, नमक डाल दिए हैं और आप देख सकते हैं पोहा जो है ना वो खिला खिला सा हो गया है, बिल्कुल इसमें पानी नहीं है। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक्स डाला है। और उसी के साथ यहाँ पे मैं करी पत्ता बारीक कट करके मैं यहाँ पे डाली हूँ। अगर आपके पास हरा धनिया हो वो भी आप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हरा धनिया भी मैं डाली हूँ। अगर आपके पास नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इसमें हम डाल करके इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे। और आप देख सकते हैं आपको अच्छे से इसको मसलते हुए आपको यहाँ पे मिक्स कर लेना है। जैसे हम आटा गूंदते हैं ना वैसे आपको करना है। तो ये देखिए जैसे आप चिकना आ, मतलब बनता है, जैसे आप करेंगे ना वैसे बहुत ही चिकना बनेगा। और मसलते हुए नहीं मिक्स करेंगे ना तो ये चिकना नहीं बनेगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, अच्छे से मसलते हुए आपको यहाँ पे डो बनाना है। और ये देखिए बहुत ही धीरे धीरे आप जैसे जैसे आप मसलेंगे ना वैसे वैसे चिकना होते जाएगा। तो इस तरीके से आपको आ, मतलब मसलना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं यहाँ पे आ, एक डो के फॉर्म में ये आ गया है। जैसे मैं मसलिएगा ना वैसे ही बहुत ही अच्छे से डो के फॉर्म में आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेडी हो गया है। और मैं जो फीलिंग बनाई थी ना यहाँ पे ये ठंडा हो, हो गया था। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। मैं हरा धनिया भूल गई थी डालना। तो इसमें डालने से ना बहुत ही मतलब टेस्टी नाश्ता मतलब लगता है खाने में और इसका फ्लेवर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। तो इस तरीके से आपको डाल देना है और अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मिक्स हो गया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो मैं डो बनाई थी ना उसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम ले लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना उस तरीके से हम लोई ले लेंगे। और उसके बाद हम ऐसे चौड़ा कर लेंगे हाथ से और उसके बाद इसमें हम फिलिंग डाल करके भरेंगे। तो आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद चारों तरफ अच्छे से आपको फोल्ड करना है, मतलब कवर कर देना है इसको और मतलब बहुत ही अच्छे से आपको करना है, नहीं तो क्या हो जाएगा, अच्छे से नहीं कवर करेंगे ना तो ये जब आप फ्राई करेंगे ना तो ये क्या हो जाएगा, ये फट जाएगा। तो आपको ध्यान रहे कि उसको अच्छे से आपको मतलब चारों तरफ अच्छे से इसका जो मुंह है ना अच्छे से इसको बंद करना है और उसके बाद आपको हाथ से अच्छे से ठीक करना है। अगर आपको फटे तो आपको थोड़ा सा पानी लेकर के इसको आपको दबाते हुए बनानी है, तो ये बिल्कुल नहीं फटेगा। ये आप देख सकते हैं कितना चिकना सा बन के रेडी हुआ है नाश्ता और हल्के हाथों से आपको दबा देना है। इस तरीके से आपको बनाकर रेडी करना है। तो एक मैं बनाकर रेडी कर ली थी और एक एक करके मैं सभी नाश्ते को बनाकर मैं रेडी कर ली हूँ। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं सेलो फ्राई कर रही हूँ, और आप चाहें तो इसे आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं पैन में पहले ही तेल गर्म के लिए रख दी थी और अच्छे से ही गर्म हो गया है और तेल का छींटा जो है ना अच्छे से आपको इस पे डालना है ताकि अच्छे से ये मतलब कच्चा ना रहे। ऐसे तो कच्चा नहीं है ये। और इसको आप फ्राई करके आप खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी सा बन के रेडी होता है ये नाश्ता। और ये देखिए चारों तरफ अच्छे से आपको गोल्डन ब्राउन होने तक आपको सेक लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी हो गया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक प्लेट में निकाल करके सर्व करेंगे। तो पहले हम इस तरीके से निकाल लेते हैं एक प्लेट में और उसके बाद हम सर्व करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम सर्व करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं सर्व की हूँ सॉस के साथ, आप चाहें तो हरी चटनी के साथ खा सकते हैं या इसे भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी सा लगता है ये नाश्ता, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो मैं आपको टेक्सचर दिखा रही हूँ, आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। ये कितना टेस्टी और बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।